UPTET paper one BEd अभ्यर्थियों की पात्रता के संदर्भ में जैसा कि आपको ज्ञात होगा, दिनांक 17 मई 2022 यानी आज महत्वपूर्ण सुनवाई इलाहाबाद हाईकोर्ट में होना प्रस्तावित था। ये सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। क्या कुछ नया अपडेट है, इसके बारे में जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि सुबह के वीडियो में मैंने आप सभी को सूचित किया था कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा जो वकील थे, सरकारी वकील, उनको माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में उनको एक पत्र के माध्यम से ये सूचित किया गया था कि चूंकि एनसीटीई ने 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन के रद्द करने के आदेश, जो कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा 25 नवंबर 2021 को दिया गया था, उसके संदर्भ में कोई भी अधिसूचना अभी जारी नहीं किया गया है। इसी वजह से सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा UPTET 2021 के बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक लेवल के पेपर में एलिजिबिलिटी मैटर पर कोई भी फैसला नहीं लिया गया था। उसी के क्रम में आज उसके आगे की सुनवाई प्रारंभ हुई है। माननीय कोर्ट ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा इस जवाब के बाद से जो एनसीटीई है, यानी कि जो रेगुलेटरी बॉडी है, उससे जवाब दाखिल करने के लिए बोला है। और अब इस केस की अगली सुनवाई जो है वो 14 जुलाई 2022 को होने जा रही है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, माननीय सुप्रीम कोर्ट में इसी विवादित मामले पर दिनांक 19 जुलाई 2022 को सुनवाई हो रही होगी। तो अब माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में जब 14 जुलाई 2022 को इस केस की सुनवाई होगी तो उसमें कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि एनसीटीई जब अपना आंसर काउंटर फाइल करने आएगी तो वो स्पष्ट शब्दों में ये कह सकती है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में यही विवादित मामला चल रहा है, तो वहाँ से जो फैसला आएगा माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट उस फैसले का इंतजार कर सकती है, क्योंकि कई राज्य में इस प्रकार के माननीय हाईकोर्ट के द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन ही भर्तियों को या फिर जो विवादित मामले चल रहे थे उसको कर दिया है। अभी हाल ही में मामला पंजाब का है, जिसमें कल ही दिनांक 16 मई 2022 को फैसले के दौरान माननीय पंजाब हाईकोर्ट ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के अधीन पूरी भर्ती प्रक्रिया को कर दिया है। तो 14 जुलाई को जब इस केस की सुनवाई हो रही होगी तो कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा। यही होगा कि अब ये मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के अधीन हो सकता है, जो सुनवाई वहां पर चल रही है। सुबह के वीडियो में मैंने आप सभी को डिटेल में इसके बारे में बताया था कि किस प्रकार से क्या कुछ नया चला। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। अगर बात करें कि इसके संदर्भ में अगर इससे पहले कोई भर्ती आ जाती है तो क्या होगा, देखिए इससे पहले भर्ती आएगी ही नहीं, नामुमकिन है। बहुत से आप लोग के द्वारा कमेंट के माध्यम से प्रश्न पूछे जा रहे थे कि अगस्त में कोई भर्ती आ रही है क्या? कोई भर्ती नहीं आ रही है अगस्त में। बिल्कुल इसको भ्रम को मन से निकाल दीजिए, जो भी बातें सोशल मीडिया साइट्स पर चल रही हैं, क्योंकि बिना इस विवाद को खत्म किए उत्तर प्रदेश की सरकार भर्ती निकालना ही नहीं चाहेगी। ये इतना बड़ा विवाद है क्योंकि ना सिर्फ उत्तर प्रदेश में बल्कि पूरे देश भर में ये विवाद के वजह से कई वैकेंसीज रुकी पड़ी हैं। तो पहले ये विवाद समाप्त होगा, उसके बाद ही नई भर्ती के बारे में प्रदेश सरकार सोच सकेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।